तक लीट अगश्व 2 कि अधित ऐलो फ्रेम्स वेलकम टू संजयर प्रुम्ये और आज हम इस सेलबस पम परिवाद आए को डिपेर कर रहे हैं बैटरी को डिपेर करने इसके जो फैकेच है वो देखे इसमें यह लिखा हुआ है है यह देखें जाएं साट वोल्ट है और चोबिस एमपेर हैं 62 वोल्ट चोबिस एमपेर है और इसम को मैंने भी निकाल के यह रिपेर कर रहा हुआ क्योंकि हंडेट पर्चेंट इसका बीमें खराब था मैंने इसको पूल तरह से चेक कर लिया था क्यूंकि जो भूल्टेज क अब देखिया इसा है इसमें जो तारे है ना असल में एक सेल कितने है इसलिए देखिए पहले से ऐसी वाली है इस तरह से इसकी लिका भी अब यह और आप अब यह है क्या यह भूल्टिज भी लिखा वाले तो यह तो यह बोल्ट क्या है अब जो इसमें जो भी में लगेंगे कौन सा लगाएंगे कैसे लगाएंगे इसमें दिखिए यहां पर तारे कितनी है यह है इसमें गिंती करेंगे तो काली अगर छोड़ के करते हैं तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारत तेरा है काली कि अपन प्राइब काली टार लुधार है अब इसमें चलेंगे तो 13 यहां बजर दो कॉन के त्यों सा फष्ट है कौन सा लिस्ट है और अगर फष्ट है तो इसमें से एक काली तार का क्या काम है अगर एक इक्स्टा है तो क्या काम है आप भी कन्फूज हो जाएंगे कि इसमें सेल ज्यादा तो नहीं लगेंगे क्योंकि यह सोला सेल है सत्रा सेल है और तारे यहाँ पर जादा है यह 13 है 13, 4, 17, 18 तारे हो जाते हैं इसके इसाब से तो एक मैनस छोड़ देते हैं इधर वाली तो यह 17, 18 तारे हैं तो यह तारे जादा हैं अगर तो आपको समझ में नहीं आती तो क्या करेंगे? इसे सेल को खोलेंगे पूरी पैकेट को खोलेंगे सेल गिंती करेंगे उसके बाद हर एक तार को गिंती करके लगानी है कि कौन सी किसकी है यहाँ पर देखो नंबर भी लिखा हुआ कहीं जगा नहीं लिखा होगा लेकिन आपको समझने पड़ेंगे 25 ये माइनस वाली बी माइनस है वह काली वाली तार है यह यहान से गिंती करते हुए जाएंगे तार पकड़ते हुए तो ये आपको last मिल ले जाकर ये जब last में पहुँचेंगे तो देखें ये क्या है B15 और इधर B16 और फिर इधर ये जो है B17 आता है जो बैटरी में जुड़े हुए है मतलब 18 तार में जो last वाली है वो 2 तार 81 लगी है ये देखें काली और सफे कि दो एक साथ लगी है तो फिर यहां पर वोल्टेज भी नहीं आ रही थी तो मैंने सोचा कि सेल कहीं सेल इक्ष्टा ना हो 17 के जगा पर ठारा ना सेल हो इसलिए खोलना पड़ा नहीं तो BMS खराब था BMS आप बाहर से भी चेंज कर सकते हैं आपको इसमें जो दो तारे थी लास्ट वाली यह छोड़ देनी है इसमें एक तार लगानी है और किसी भी BMS से लगा सकते हैं आपको बस यह दियान रखना होगा कि इसके जो एंपियर आउट पुट के एंपियर है मनें डिस्चार्जिंग के जो एंपियर है उसके एंपियर के हिसाब से आपको इसके बैट भी मिस लगा बैटरी से रिलेटेड लिथियम बैटरी से रिलेटेड अगर कोई भी वीडियो देखना है या रिपेरिंग सीखना है तो हमारे आये पूरी तरह से रिपेरिंग हम सिखाते हैं कि इस किया होता है दिन भर जब अब बैलन singles करेंगे बाई चारजिंग डिस्चारजिंग करना कोई भी एंप्यर नहीं रहा है किसी सेल में दिक्कत है कैसे पकड़ना है बहुत ज़रूरी होता है इसको नहीं जानेंगे सो अप रिपेरिंग नहीं सकते अगर आपपें कि मैं सी्रीज करना जानता हूं पैलेला Māori मीटर से बोल्टेज एक करना जानता हूं इतना को यह अगर ज़ती है नहीं ठीक है वो सकती है सिरफ वा सकती है जिसमें तारे लूज है तारे घीला था या बीमेस उपर उपर से देख लिए खराब है और किसमत अच्छी थी कि बीमेस लगाया चल भी गिया वो रिपेर हो सकता है लेकिन जो किटकल फाल्ट वाली होगी वो रिपेर नहीं हो सकता है तो हमारे यहां सीखी ने आये पुरी तरह सिखने गरंटी है कोई ऐसी बैट और स्ट्राइडिंग हो ही नहीं पा रहा है कोचिस कैसा बिल्कुल नहीं है एक परसंट भी है और श्राम करोलबाग मेट्रों में मेट्रों के नीचे सिखाते हैं दिल्ली के करोलबाग मेट्रों मेट्ट गीत नमबर एक के सामने हमारे इनसूट है संजय इलेक्ट्रोनिस एंजिनियर एसी इनसूट और यहाँ पे मोटर कंट्रोलर, चार्जर, लिथियुम बैटरी, एलेडी टीवी कि इन्वर्टर सभी सिखाते हैं आप शीक के PCP रिपेरिंग करना इस सबी सिखाते हैं और दिसक शीकने के लिए आपको ज्यादा नहीं है आप यह पांच दिन में सिख सकते हैं यह लिटियम बैटरी जो है डिपेरिंग करना बहुत हमाई असान है बस समझने की बात है आपको चाहे पढ़ने लिखने की कोई बात नहीं है यह अधूरा है और अधीरो क्याम क्या होता है आगे पता चलेगा आपको दो सल बात जब बैटरी बैटरी पूरी गली चिलाएंगे और आपको बैटरी के जड़ास भी पता नहीं है और मोटर कंटूलर जानते हैं आप वेकार हो जाएंगे क्योंकि एलेक्ट्रिक वहेकल में सबसे बड़ा काम बैटरी की है कंट्रोलर आप बाहर से चेंज कर सकते हैं बैटरी तुरंद चेंज नहीं कर सकते हैं इसलिए बैटरे जरूर सिखेंगे तो आप पुरी तरह से कंटोल गाडी को रिपेड कर सबकें कई ऐसे फाल्ट होते हैं जो बैटरी सोती है और आप कंटोलर मोटर में लगर रहते हैं ऐसा प्रोब्लम दूर करने के लिए बैटरी जरूर सिखने चाहिए और ज्यादा कठीन नहीं है पांच दिन का क्लास है अगर आप नौलेज है थोड़ी से पहले पहले से सिरीज पहलल करना जानते हैं तो तीन दिन का क्लास है पूरी तरह सिखने गरंटी है वीडियो देखने के बाद सारे बैटरी से सारी गाड़ी चलेगी यह सब कईयों को पता नहीं तो उन्हें आप वीडियो सेड किजिए ताकि उन्हें समझ में कि कोई कठीन काम नहीं है बिल्कुल यह असान है सिख सकते हैं कोई भी किरसी को भी अपना नया काम चालू करना चाहते हैं तो आप बहुत रिक्स की बात है, इंसूट में ऐसा तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए, लेकिन मैं रिक्स का काम करता हूं, करते आ रहा हूं, और मैं कर रहा हूं, आप सिखे, अगर सिखेंगे, आप भी समझदार हैं, रिक्स में ही सारा काम होता है, मैं यह नहीं करता हूं कि आप बै